हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी द्वारा सत्र 2023-24 के लिए कुछ नए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। आज हम उनके बारे में आपको बताएंगे। ट्वाइस एग्जाम फार्मूला, ये दो परीक्षाओं का क्या फार्मूला बोर्ड ने बनाया है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। पेपर कैसा आएगा इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है एनईपी 2020 के तहत ये विचार किया है कि जो बच्चे अगली कक्षाओं में मैथमेटिक्स नहीं पढ़ना चाहते उनको मैथमेटिक्स का डिफ़िकल्ट पेपर नहीं आना चाहिए, और उसके लिए बोर्ड ने पेपरों की व्यवस्था की है, एक स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स और एक बेसिक मैथ। दोस्तों, जिन बच्चों ने आगे जाके नॉन मेडिकल नहीं लेनी है या मैथ नहीं पढ़ना है, उन बच्चों को बेसिक मैथमेटिक्स चूज करना है, ठीक है, और उन्होंने बेसिक मैथमेटिक्स ही चूज किया होगा। और जिन्होंने आगे मैथमेटिक्स पढ़ना है प्लस वन प्लस टू में, उनको स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स चूज करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन हो चुकी है, आपने स्टैंडर्ड या बेसिक चूज कर लिया होगा, परंतु अभी आपके पास ऑप्शन है। अभी आपके पास ऑप्शन किस प्रकार का है? सपोज कीजिए आपने बेसिक मैथमेटिक्स लिया है और बेसिक मैथमेटिक्स से मार्च 2024 में आपने एग्जाम पास कर लिया, बट अब आपको ध्यान आता है कि मुझे स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स लेना चाहिए था क्योंकि मैं तो नॉन मेडिकल पढ़ना चाहता हूँ। तो उसके लिए बोर्ड ने एक प्रोविज़न रखा है कि जो बच्चा जून या जुलाई में दोबारा एग्ज़ाम देगा वो स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स से दे दे, और स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स में अगर वो पास हो जाता है तो नॉन मेडिकल मिल जाएगी, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन क्या है, सपोज कीजिए आपने जुलाई या जून में दोबारा पेपर दिए और यहाँ पर आपने बेसिक से पेपर दिए हुए हैं, अब इनमें से जिनमें आपके अधिक अंक होंगे वो आपको मिल जाएंगे। मान लो जो आपने मार्च 24 में पेपर दिया है या जून 24 में दिया है, एक में आपके नंबर आते हैं 60 और एक में आते हैं 65, तो आपके 65 नंबर जुड़े जाए, ठीक है। ये फैसिलिटी बोर्ड ने आपको यहाँ दी है। अब इसमें आपके पास सिलेबस सेम होगा, सेम है, सब कुछ सेम आएगा, परंतु जो स्टैंडर्ड का पेपर होगा वो थोड़ा डिफिकल्ट होता है और बेसिक का पेपर थोड़ा इजी होता है, ठीक है। और इस डिफिकल्टी लेवल का भी मैंने बता दिया, बाई चांस आपने बेसिक से पेपर क्लियर कर लिया, उसके बाद स्टैंडर्ड से करना चाहते हो तो कर सकते हो। अब आपको यहाँ पर एग्ज़ाम पॉलिसी भी पता लग गई होगी। अब दो एग्ज़ाम पॉलिसी क्या होगी? अब किसी बच्चे ने मान लीजिए मार्च में पेपर दिए हैं, मार्च 2024 में, और उसको लगता है मेरे नंबर कम आए हैं और मैं इम्प्रूव करना चाहता हूँ, तो वो जुलाई 2024 में दोबारा पेपर देगा। और इसमें भी उसके लिए क्या बेनिफिट है, जिस एग्ज़ाम में उसके ज़्यादा नंबर होंगे वही आगे कैरी ऑन करे जाएँगे। ठीक है, बिल्कुल इजी सी बात बताई है मैंने। ये टू एग्ज़ाम पॉलिसी बहुत बढ़िया है, इससे आपका रिजल्ट में बहुत सुधार होगा। और क्या इंप्रूवमेंट करी है यहाँ पर इस बार बोर्ड ने क्या करा है कि चार सेट आपके पास एग्जाम के होंगे। एग्जाम में सॉरी क्वेश्चन पेपर है कितने सेट होंगे, चार होंगे। और चारों में क्या सिमिलैरिटी होगी, 96% क्वेश्चन जो है उनके सेम होंगे। केवल जो है 4% जो क्वेश्चन है वही आपको यहाँ पर अलग मिलेंगे। ठीक है, 96% क्वेश्चन सेम होंगे, 4% अलग होंगे। पहले क्या होता था कि आपके पास A set, B set, C set, इस प्रकार सेट आते थे और किसी सेट में क्वेश्चन कुछ और हैं, किसी में कुछ और हैं, किसी में कुछ और हैं। क्या होता था, तीनों का डिफिकल्टी लेवल पेपर्स का अलग-अलग हो जाता था। अब क्या है कि आपका डिफिकल्टी लेवल तीनों पेपरों का सेम होगा। यहाँ पर असेस करने के लिए सपोज करो आपके पास ए वाला पेपर थोड़ा इजी है, ए सेट, बी सेट बच्चे बोलते हैं टफ हैगा, और सी सेट उससे भी टफ है, तो जिन्होंने सी सेट दिया उनके नंबर बहुत कम आएँगे और जिनके ए सेट आया उनके पास नंबर ज़्यादा आ जाएँगे। तो यहाँ पर बोर्ड ने इसको भी इम्प्रूव किया और इसमें आपके पास एक ही तरह के सेट होंगे, मतलब उसमें क्वेश्चन जो है 96% एक तरह के होंगे और 4% के जो क्वेश्चन है वो थोड़े अलग होंगे। यहाँ पर ये सिमिलैरिटी जो है आपको जो डिफिकल्टी लेवल की है वो भी यहाँ पर आपको सॉर्ट आउट हो जाएगी। और यहाँ पर इस बार बोर्ड ने मार्किंग का भी स्टाइल चेंज किया। देखिए असेसमेंट कैसे होगी, जो आपकी आंसर शीट होगी वो आंसर शीट स्कैन हो जाएगी। ठीक है, क्या होगी, कंप्यूटर में स्कैन हो जाएगी। और यहाँ लिखा है मैंने on screen digital marking first time invented. तो हरियाणा बोर्ड ने पहली बार जो है स्क्रीन मार्किंग जो है वो करवाएँगे। यूनिक मोड ऑफ इवेल्युएशन है ये। इसमें क्या होगा, ऑटो सिलेक्शन ऑफ कोड होगा। सपोज कीजिए किसी, मान लीजिए आपके कोई जो मार्किंग एग्जामिनर हैं राम कुमार जी हैं और उन्होंने इंग्लिश का पेपर चेक करना है, उनको सेट ए दिया जाता है। जब वो सेट ए सेलेक्ट करेंगे तो उनके पास केवल सेट ए के ही पेपर आएँगे, उनकी स्क्रीन पर सेट ए के ही आएँगे। पहले क्या करना पड़ता था, पेपरों को छांटना पड़ता था। ठीक है, और दूसरा क्या है, जो वो मार्क्स वहाँ देंगे उनकी ऑटो टोटलिंग हो जाएगी, अपने आप टोटल होके बाहर लिखे जाएँगे। उसमें आधे नंबर की, एक नंबर की जो मिस्टेक कई बार होने की उम्मीद होती थी वो भी नहीं होगी। ये डिजिटल मार्किंग का यहाँ पर आपको फायदा होगा। और दूसरा इसमें थोड़ा सा हो सकता है बच्चों को नुकसान भी हो जाए, जैसे एलिमिनेशन ऑफ डबल आंसरिंग। अगर आप बच्चे क्या करते थे गड़बड़, एक क्वेश्चन पहले स्टार्टिंग में कर दिया, मान लो तीन नंबर एक लास्ट में दोबारा कर दिया, और टीचर गलती से कई बार दोनों जगह नंबर दे देते थे। तो यहाँ पर जो कंप्यूटराइज मार्किंग है उसमें अगर सेम क्वेश्चन आपने दो बार किया है तो उसमें से जिसके अधिक नंबर होंगे वो आपको आगे आएँगे, ठीक है। और अगर गलती से मान लीजिए किसी तीन नंबर के क्वेश्चन में टीचर ने चार नंबर दे दिए तो वो कंप्यूटर उसको एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, ठीक है। यहाँ पे भी ये कंप्यूटराइज मार्किंग का ये बेनिफिट यहाँ पर मिलेगा। दूसरा क्या है, नो पेज लेफ्ट अनमार्क, इसमें कोई भी पेज जो है ऐसा नहीं छूटेगा जिसमें मार्किंग ना हो, क्योंकि जब तक पूरी मार्किंग नहीं होगी कंप्यूटर उसको एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, वो अपलोड ही नहीं होगा पेज, ठीक है ना। तो यहाँ पर मार्किंग का सिस्टम भी यहाँ बहुत सारा चेंज हो जाएगा, आपको सेट भी अलग अलग मिलेंगे और किस प्रकार के सेट होंगे मैं आपको अपने इसी चैनल पर, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो आप चैनल सब्सक्राइब करके रखिए, मैं आपको यहाँ पर सभी विषयों के क्वेश्चन पेपर जो है वो अवेलेबल कराने का प्रयास करूँगा, ठीक है। तो आपको बताया कि किस प्रकार बोर्ड ने इस बार मार्किंग का पैटर्न चेंज किया है और किस प्रकार Doubleexam सिस्टम किया है ताकि रिजल्ट इंप्रूव हो सके, बच्चों के मार्क्स अच्छे आ सकें। आप दो बार पेपर दे सकते हो, मार्च में भी दे सकते हो, और मार्च के अगर आपको नंबर कम लगते हैं तो आप जुलाई में दोबारा पेपर दे सकते हो, तो आपके अधिक नंबर होंगे, उन्हीं को आगे कैरी फॉरवर्ड किया जाएगा।
Please like, share and subscribe my channel. Thank you. Have a nice day.
रूप है प्रचंड तू आरंभ तू ही अंत, तू सृष्टि का रचयिता मेरे भोलेनाथ जी, नाथ जी।